असलाम अलेकूम कैसे हैं आप लोग अमीदी असब ठीक ठाव होंगे आज हम बनाने जा रहे हैं उल्टे-उल्टे बैसन के यह हमने लिए हैं एक प्यास और दो बड़े सिक्टिमाटर और छे हरी मुच्चे हमने पीछ लिए ठीक है यह हमने नमक लिया है एक टीस्पून एक स्कुटिल लाल में गुटा लिए अई हमने तो इसमें पंप र मेती दाने आफ स्कांप दाने लिए कर दो देंगे यह हमने एक कब बेशन लिया है इसमें हाफ टी स्पून जोरे नमक डाला है हाफ टी स्पून हमने कुटी लाल में जिटा लिए और इसमें जाएगा यह हरा दनिया प्यास हरी मुर्टी के सब डाल के इसका हमें बेटर बना लेंगे यह देखें यह हमारी राइद सोरी मेथी दाना जो है कड़कड़ाने लगए अब चूला हम इसका बंद कर देंगे चूला बंद करके हम इसमें प्यास चैनल करेंगे और इसमें सोरी हम आपको बताना बूल गयते हैं इसमें हमने अद्रग लसन भी साथ ही पीस लिया था और हमने चूला ला दिया है और इसकी यह मसाले डालेंगे पिसी लाल में शल्दी ना और एक ही चम्मच हमने यह पिसावा दूम्यान लिया है कि यह बुन रहा है इतने में हम बैसन का बैटर बना लेते हैं यह देखिए बैसन हमने प्यार कर लिया है ना जादा पत्ला है और ना ही जादा बाड़ा है नॉर्माल के वेशन चुन्ड़ अपने अंडबल्टे तयार कर लिया है और आपको दिखाते हैंगे हमने हलका सा कोई इसमें ड़ाया है जो कि मीडियम प्लेम रखना है वह चूले का और हमने जितना चाहिए होगा इसको हिला कर इसमें बैसने करेंगे हिला हिला के बेशन को डालेंगे ताकर मसाला दुरू वह लेखे ना इसका आज पास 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 के खिलाते रिंगे चलिए दिखेंगे हमने तयार सब लिया अब इसको अब यह हो रहा है नीचे से एक दो मिंट में हम इसको हलका सा कोई लगाएंगे फिर इसको टन करते हैं इस तहां को इसको अरांच आप तन रहेंगे इसको लेजिली यह हो जाए रही देखेंगे अगर आपके पास नौन इसकी कवा है तो आप इसको बना सकते हैं हुआ है हो जही हो कर देंगे तीरों यह नें देखके मसाला भी हमारा विण गया है इसमें हम पानी एक करेंगे यह यह दिखने दो गिलास रहा है रहा हैस ताहिस कभा थोड़ा नहीं होता इसका शोलवा थोड़ा पतला होताय है वह ज्यादाशन नहीं रखने है कि हमारे वैसन थ्यायत धुट्टे पणते जो है यह पादी जुट्टे इसको पड़ लेते हैं चलें इसको बाल आता है ते चले देखिए हमारे तयार हो गए अब इसको जब ठंडा हो जाएगा हम इसकी जो ना फिर कटिंग करके आपको दिखाएंगे चले जो ठंडे हो गए वाग को हम यह वाला पहलेगे इस तहां से बिलकुल आराम से इसकी कटिंग उती है आप अपने हिसाब से जितने बड़े आपको रखना चाहें आज रख सकते हैं बाकी भी हम इसी तरहां से कड़ लेते हैं चले देखिए शौरब भी हमारे इसकी कटिंग भी कर लिया है अब हम इसको उठाब कर इसमें डालेंगे सारे सी तरह से में डाल देंगे इसमें डाल दी है बस इसको हम 5-7 मिंच इसको हलकी आज पर पकाएंगे जब तक इसमें बॉइल नहीं आजाता पर उसके बाद देंगे फिर उसके बाद धनिया और गरम मसाला डालेंगे पिस्टावा चलिए यह दिखते हैं और इसका चूला हम बन कर देंगे इसमें डालेंगे पिस्टा हुआ गरम मसाला हरा धनिया चलिए अब इसको हम जाना डिश आउट करके दिखाते हैं यह देखे हमारी हमने डिश आउट कर लिया है उल्टे-पल्टे हमारे तैयार है आप प्राइज जरूर कीजिएगा बहुत मज़े के बनते हैं और मुझे कॉमेंट्स करके बताएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी ल मिलेंगे पिर एक नई रेसिपी के साथ हम मुझे इजास्त दें अल्ला हाफिस